जी अस्सलाम वालेकुम my dear students, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज हम जो क्वेश्चन करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर थ्री का, वो है 3.12। इस क्वेश्चन के अंदर उसने कहा है the frequency distribution given below has been derived from the use of working origin if D is equals to x minus eighteen, ठीक है, और वाई माइनस एटीन एक ही बात है। Find arithmetic mean and geometric mean. इस गिवन डाटा की दो एवरेजेस फाइंड करने के लिए इसने कहा हुआ है हमें, और क्वेश्चन के अंदर जस्ट एक हिंट दिया हुआ है, this is D is equals to x minus eighteen, ठीक है, और हमने इसकी दो एवरेजेस फाइंड करनी है, arithmetic mean और geometric mean. This D stands for deviation. तो इस मेथड के अंदर जो arithmetic mean हम फाइंड करेंगे इस क्वेश्चन के अंदर, वो है डेविएशन मेथड, ठीक है। वो आपको मैं बताता हूँ उसका फॉर्मूला क्या होता है और उसको कैसे ड्राइव करते हैं, और जो Geometric Mean है वो हम सिंपल मेथड से ही इसको हम ड्राइव करेंगे। तो चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ और इसको हल करते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो सबसे पहले तो मैं दोनों के फार्मूलाज जो इस क्वेश्चन के अंदर यूज़ होने हैं वो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, then फिर आपको मैं उसको ड्राइव करने की तरफ लेके जाता हूँ। Arithmetic mean का जो हम फार्मूला यूज़ करेंगे बाय डेविएशन मेथड, वो है हमारे पास A plus sum F D divided by sum F. और जो Geometric Mean का हमारे पास फार्मूला इसमें हम यूज़ करने जा रहे हैं, G M stand for geometric mean, और इसमें हम फार्मूला यूज़ करेंगे anti log sum F into log x divided by sum F. ये दो फार्मूलाज जो स्टूडेंट्स हम इसमें यूज़ करेंगे, और चूँकि इसमें एफ़ यूज़ हो रहा है इसमें भी और इसमें भी, तो हम इसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये दोनों ग्रुप डाटा के फार्मूलाज हैं, ठीक है। और जो हमारे पास डाटा उसने जो गिवन हमें दिया हुआ है वो ग्रुप डाटा है, क्योंकि उसके अंदर फ्रीक्वेंसी हमें जो है वो दी गई है। अच्छा, अब हम सबसे पहले फाइंड करते हैं Arithmetic Mean, और Arithmetic Mean के लिए हमें क्या चाहिए, ए चाहिए, ठीक है। सबसे पहले तो फॉर्मूला के अंदर ए, वो हमें उसने क्वेश्चन में जो है वो गिवन दिया हुआ है, this is our ए। ये जो 18 है, बेसिकली जो डी का फॉर्मूला होता है वो होता है एक्स माइनस ए, तो उसने ए की जगह एटीन दिया हुआ है, इट मीन्स कि ए हमारा एटीन है, ठीक है। तो ए तो हमारे पास आ गया। उसके बाद हमें क्या चाहिए Arithmetic Mean के लिए? हमें चाहिए एफ़ मल्टीप्लाई बाय डी, ठीक है। एक ऐसा कॉलम चाहिए जिसमें एफ़ और डी मल्टीप्लाई हो रहे हों। तो हम फिर यहाँ पे एक नया कॉलम ड्रॉ करते हैं जिसमें एफ़ को मल्टीप्लाई करवाते हैं किसके साथ, डी के साथ। एफ़ और डी हमें हमारे पास दोनों गिवन है, क्वेश्चन के अंदर उसने हमें दिए हुए हैं, तो हम इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं सारी वैल्यूज़ को आपस में और हमारा एफ डी बनता आएगा। तो माइनस ट्वेल्व को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा एफ डी फर्स्ट आ जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर। इसी तरह minus eight multiply by five तो ये आ जाएगा माइनस फोर्टी। तो ये हमारा सारे का सारा कॉलम हम इस तरह से ड्रॉ करते जाएंगे। तो जब हम इस कॉलम को ड्रॉ कर लेंगे तो लास्ट में हमें फिर इसका सम भी चाहिए, एफ़ और डी का सम। हम जब इन सारी वैल्यूज़ को, ये जो प्लस वाली वैल्यूज़ हैं इनको प्लस करके इनमें से माइनस वाली वैल्यूज़ को जब सब्ट्रैक्ट कर देंगे कैलकुलेटर से, तो हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा, वो है टू फाइव सिक्स। तो ये एफ डी का सम आ जाएगा। फिर Arithmetic Mean के लिए नीचे हमें चाहिए सम एफ, हमारा जो फ्रीक्वेंसी का कॉलम है उसका हमें सम चाहिए, ठीक है। और इन सारी वैल्यूज़ को जब हम ऐड करेंगे तो हमारे पास फ्रीक्वेंसी का सम आ जाएगा एटी, ठीक है। तो हमारे पास ए भी आ गया जो था एटीन, ठीक है, उधर से एफ डी का सम भी आ गया और एफ़ का सम भी आ गया। तो जब हम इन तीनों को पुट करेंगे अपने Arithmetic Mean के फार्मूला के अंदर तो हमारे पास हमारा Arithmetic Mean जो है वो फाइंड आउट हो जाएगा। तो ए हमारे पास जो है वो एटीन है, सम एफ डी हमारे पास है टू फिफ्टी सिक्स, ये प्लस फॉर्मूले का आएगा एज इट इज़ साथ। आपने यहाँ पे ये याद रखना है कि ए को आपने हमेशा पॉजिटिव वैल्यू ही लेनी है। फॉर्मूले के अंदर ये जो माइनस है ये फॉर्मूले का माइनस है एटीन के साथ, इसको आपने फॉर्मूला Arithmetic Mean के अंदर नहीं लेके जाना। तो ए आपने जस्ट एटीन लेनी है, इस माइनस को आपने यहीं पे रहने देना है, इसलिए ए हमारा एटीन है, सम एफ डी टू फिफ्टी सिक्स है और नीचे सम एफ है जो हमारा वो एटी है। तो हम पहले इनको दोनों को डिवाइड करेंगे, two fifty six divided by eighty, तो हमारे पास इसका जो आंसर है वो आ जाएगा थ्री पॉइंट टू और एटीन इधर एज इट इज़ आ जाएगा। और जब हम इन दोनों को प्लस करेंगे तो हमारे पास Arithmetic Mean का आंसर आ जाएगा twenty one point two, sorry twenty one point two. This is the answer of arithmetic mean. तो हमारे इस डाटा से एक चीज़ तो हमने फाइंड कर ली, ठीक है, कि हमारा जो Arithmetic Mean है ये तो हो गया फाइंड। अब रह गया Geometric Mean, और Geometric Mean का मैंने फार्मूला ये यहाँ पे नीचे लिखा है, ठीक है। और इस फार्मूला के अंदर हमें जो चीज़ें चाहिए वो ये वाली हैं, ठीक है। इनमें जो हमें वो बताया जा रहा है कि हमने सम लेना है किस किस का, कि एफ़ को मल्टीप्लाई करवाना है किसके साथ, लॉग एक्स के साथ।
और वो हमने कॉलम ड्रॉ करना है, ठीक है, एफ लॉग एक्स का। तो मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, मैं अपना एक्स बनाता हूँ, क्योंकि एक्स होगा तो हम उसका लॉग लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ड्रॉ करता हूँ एक्स, और एक्स मैंने आपको बताया था कि मिड पॉइंट्स को भी कहते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो एक्स हमारा निकलेगा वो इस फॉर्मूले को थोड़ा सा रीअरेंज करने से, इस इक्वेशन को थोड़ा सा रीअरेंज करने से निकलेगा, ठीक है। इस x को आप इधर रहने दें 18, चूँकि इक्वेशन की इस साइड पे है, माइनस में है, तो उधर जाके d के साथ हो जाएगा प्लस, तो ये बन जाएगा x is equals to d plus eighteen. X के लिए हम इस फॉर्मूले को यूज़ करके अपना x ड्रॉ करेंगे। अब d क्या है, ये हमें गिवन दिया हुआ है इसने, और 18 फॉर्मूले का है, तो हम बारी बारी अपनी हर वैल्यू जो d की वैल्यू है उसके अंदर 18 को प्लस करते जाएंगे और अपना x हमारा बनता आएगा। मैं यहाँ पे भी लिख देता हूँ d plus eighteen. First value d क्या है, minus twelve, minus twelve plus eighteen ये आ जाएगा सिक्स। जब इसको सॉल्व किया जाएगा तो ये आ जाएगा सिक्स। फिर है d माइनस एट, फॉर्मूले में पुट करेंगे जब हम माइनस एट प्लस एटीन करेंगे तो माइनस एट चूँकि माइनस की वैल्यू छोटी है प्लस की वैल्यू बड़ी है, तो हमारे आंसर के आंसर जो है वो पॉजिटिव में आएगा। Ten minus four plus eighteen fourteen, तो ये हमारी इसी तरह सारी वैल्यूज़ निकलती आएंगी। एक्स हमारा हो गया ड्रॉ। अब एक्स को ड्रॉ करने के बाद हम इसका ले लेते हैं लॉग, बारी बारी हर वैल्यू का लॉग ऑफ एक्स, ठीक है। और लॉग ऑफ एक्स आपने कैलकुलेटर से लेना है, एक्स की जितनी भी वैल्यूज़ हैं बारे में सबका लॉग सिक्स हमारे पास आ जाएगा zero point seven seven eight one, ten का लॉग वन होता है, लॉग फोर्टीन जो है वो आ जाएगा one point one four six one, log eighteen आ जाएगा one point two five five two. इस तरह सारी वैल्यूज़ का मैं लॉग लेता जाऊंगा। लॉग ट्वेंटी टू हमारे पास जो एक्स का लॉग है वो आ जाएगा one point three four two four, log twenty six आ जाएगा one point four one four nine, thirty का लॉग आ जाएगा one point four double seven one और one point five three one four आ जाएगा थर्टी फोर का लॉग। तो ये मेरे पास लॉग एक्स आ गया, ठीक है।
लॉग एक्स इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंगली मैंने यहाँ पे अब मैंने अचीव कर लिया है, ठीक है। और जो एफ़ था फ्रीक्वेंसी वो तो हमें ऑलरेडी गिवन है ना क्वेश्चन के अंदर, तो ये हमारे पास एफ़ है, ये हमारे पास लॉग एक्स है। तो जब हम इन दोनों कॉलम्स को, इन दोनों कॉलम्स की वैल्यूज़ को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एफ़, ठीक है, लॉग ऑफ एक्स, जो हमें इस जीएम के फॉर्मूले के अंदर चाहिए यहाँ पे ऊपर जिसका सम चाहिए। तो एफ लॉग ऑफ एक्स हमें यहाँ से इस तरह से ड्रॉ हो जाएगा। तो अब हम बारी बारी हर एफ़ की वैल्यू को उसके सामने वाली लॉग ऑफ एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो टू को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे zero point double seven eight one के साथ तो ये हमारे पास आ जाएगा one point five five six two. इसी तरह एफ़ की जो फाइव वैल्यू है इसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा फाइव सिंपल। फिर एट को मल्टीप्लाई करेंगे one point one four six one के साथ तो आ जाएगा nine point one six double eight. फिर एफ़ की जो एटीन है इसको मल्टीप्लाई करेंगे जब आपने लॉग ऑफ एक्स के साथ one point two five five two के साथ, तो ये आ जाएगा twenty two point five nine three six. इसी तरह मैं अपनी सारी वैल्यूज़ बाकी की जो है वो निकालता जाऊंगा। तो ये कॉलम कंप्लीट करने के बाद मुझे सम चाहिए इसी कॉलम का, लॉग लॉग ऑफ एक्स का, तो मैं यहाँ पे इसका सम ले लेता हूँ। इनको जब हम प्लस करेंगे इन सारी वैल्यूज़ को तो हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा one zero four point one eight seven five. जी स्टूडेंट्स, तो एफ लॉग एक्स का हमारे पास सम ये आ गया जो हम इस फॉर्मूले के ऊपर पुट कर देंगे, और नीचे सम एफ हमारे पास वही है जो गिवन है क्वेश्चन के अंदर एटी, जो हमने यहाँ पे भी यूज़ किया Arithmetic Mean के अंदर सम एफ एटी, वही यहाँ पे सेम यूज़ हो जाएगा। तो मैं इस फॉर्मूले को अब ड्राइव करता हूँ। एंटी लॉग ब्रैकेट ऊपर हमारे पास sum log of x, F log x का सम जो है वो आ जाएगा one zero four point one eight seven five, ये जो हमने यहाँ पे ड्रॉ निकाला है, और नीचे सम एफ हम जो है हमारा वो हमारा एटी है, ठीक है। तो जो जो क्वेश्चन के अंदर हमें एफ दिया था उसका सम एटी है। अब हम इन दोनों वैल्यूज़ को क्या कर, कर देंगे डिवाइड। अभी एंटी लॉग अप्लाई नहीं करना, ठीक है, anti log as it is साथ आता जाएगा। पहले हम इन दोनों को डिवाइड करते हैं, तो डिवाइड करने के बाद हमारे पास जो आंसर आएगा वो आ जाएगा one point three ज़ीरो टू थ्री है। अब हम इस वैल्यू का जो है वो एंटी लॉग लेंगे कैलकुलेटर से। तो जब हम इसका एंटी लॉग ले लेंगे तो हमारे पास आ जाएगा टू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स। ये जो वैल्यू आएगी ये हमारे पास आंसर है Geometric Mean का। तो मेरा ख्याल है आपको बच्चों समझ आ गई होगी इन दोनों फार्मूलाज की, दोनों चीज़ों की, arithmetic mean और Geometric Mean हमने किस तरह से फाइंड करना है इस डाटे का। दोनों ग्रुप डाटा है, ठीक है, और इजी है, कोई मुश्किल नहीं है, बस फार्मूला आना चाहिए और फार्मूला के अंदर जो चीज़ें चाहिए होती हैं हमें वो हमने इसी डाटा को ही यूज़ करके हमने बनानी होती हैं, ठीक है। ये दो कॉलम जस्ट हमने उस, उस उसने हमें दिए हुए थे क्वेश्चन में, और ये गिवन एक चीज़ इक्वेशन दी हुई थी, हमने इनको यूज़ करके तीनों को हमने ये सारी चीज़ें निकाली हैं। तो अगर कोई चीज़ रह गई हो तो वीडियो को दोबारा देखिएगा, आराम से अच्छे तरीके से समझिएगा, और फिर भी अगर कोई चीज़ आपको नहीं समझ आती किसी चीज़ की तो मुझसे ज़रूर पूछा करें, ठीक है, मैं हाज़िर हूँ, इंशाअल्लाह ताला आपको गाइड करूँगा। अच्छा, और मिलते हैं इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए ये लेक्चर आपका कंप्लीट है। ये क्वेश्चन आपको जो है वो पेपर के लिहाज से भी इम्पोर्टेंट है और इसकी प्रैक्टिस जो है वो बार बार करें, ठीक है, क्योंकि प्रैक्टिस करेंगे तो ही ये क्वेश्चन जो है वो आपके माइंड में बैठेगा। इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं अगली क्लास में। अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।